अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to Uzma Rizwan kitchen. आज मैं बना रही हूँ aloo ka paratha. इसके लिए ना ही आपको आटा गूंदने की ज़रूरत है और ना ही आलू बॉयल करने की। मिनटों में रेडी हो जाता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक लाजमी कीजिएगा। एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, इसको ग्रेट कर लेंगे। आलू ग्रेट कर लिया है। अब इसमें वीट फ्लोर यानी गंदम का आटा ऐड करेंगे एक कप, नमक वन टीस्पून या फिर टेस्ट के मुताबिक, क्रश चिली हाफ़ टी स्पून, कुटी काली मिर्च हाफ़ टी स्पून, एक सब्ज़ मिर्च बारीक काट कर ऐड करेंगे, गरम मसाला पाउडर वन टीस्पून, धनिया पाउडर वन टीस्पून, ऑयल वन टेबल स्पून, फ्रेश धनिया। पानी डालकर मिक्सचर रेडी करेंगे। ये वाली कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। मेजरमेंट के हिसाब से तकरीबन सवा कप पानी इसमें यूज़ हुआ है। तवे को ऑयल से हल्का ग्रीस कर लेंगे। जब मिक्सचर तवे पर डालें तो तवा हल्का सा गर्म हो, अगर ज़्यादा गर्म होगा तो मिक्सचर फैलेगा नहीं। मिक्सचर फैलाकर फ्लेम मीडियम लो कर दें। जब आप आलू के पराठे बनाते हैं तो पहले आप आटा गूंदते हैं, फिर आलू बॉयल करते हैं, फिर मिक्सचर रेडी करते हैं, तो काफ़ी टाइम लग जाता है। अगर आप ये बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेंगे और मिनटों में रेडी भी हो जाएंगे। जब ऊपर से अच्छी तरह ड्राई हो जाए, ऑयल लगा लें और साइड चेंज कर लें। ऑयल लगा लें। दोनों साइड से अच्छी तरह से कुक कर लेंगे। तकरीबन तीन से चार मिनट लगेंगे एक पराठा रेडी होने में। ये देखिए एक पराठा रेडी हो गया है, बाकी भी ऐसे ही रेडी कर लेंगे। एक कप आटे से चार पराठे रेडी हुए हैं। बहुत ही टेस्टी आलू के पराठे रेडी हैं। फीडबैक लाजमी दें कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। दुआओं में याद रखिएगा। आपके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।